प्रेंट्स मैं आज एक ऐसे प्रोड़क्ट के बार में बताने जा रहा हूं जो कि आपको 15 लाग प्लस पर मंथ टर्ण ओवर ला सकता है और इसमें अगर प्रोड़क्ट की जो मैनिफैक्ट्रिंग की बात करें उसमें लागत बहुत ही कम होने वाला है अगर एक प्रोड़क्ट की बात करें तो मुश्किल से 5-10-15 रुपए इससे जादा नहीं होने वाला हूं और यह जो प्रोड़क्ट है जो प्रीविस वीडियो में मैंने बताया था यूवी प्रिंट का जो explanation जब मैं दे रहा था यूवी प्रिंटर से बने प्रोड़क्ट की जब मैं बता रहे उसमें से लगबग 10 प्लेस प्रोड़क्ट को मैंने बताया था कि इन सारे प्रोड़क्ट को बना सकते हैं उन में से मैंने एक प्रोड़क्ट सेलेक्ट करा है और जो फ्लिक काट अमाजोन में जो हाई सेलिंग प्रोड़क्ट है जिसका बहुत यह अच्छा खासा डिमांड है तो आप डेफिनेटली इसको समझनी की कोशिश करिए कि इसमें कितना स्कोप है तो मैं अगर आपने प्रीविज वीडियो नहीं देखा है तो उसको देख लीजिए जिससे का आपको समझ में आ जाएगा इस पर्टिकुलर वीडियो को करने में आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि मैं क्या बातें कर रहा हूं सो जैसे कि मैंने प्रीविज वीडियो में बताया था यूवी प्रेंटर से बने प्रोड़क्ट सो इसमें मैंने बताया कि अच्छा का वर्टिकल है उस पर्टिकलर वर्टिकल में कौन से टोप फॉर प्रोडेक्स है जैसे कि अगर आप और अधर प्रोडेक्स की बात करें और अधर वर्टिकल की बात करें उसमें समझना बड़ा मुश्किल होता है कि कौन से प्रोडेक्ट है वहां पर आपको को identify करना कि कौन-कौन से product हो सकते हैं high selling वहां पर समझने थोड़ा सा मश्किल हो सकता है लेकिन यहां पर फिक्स product है कि यही product है इसको समझने के लिए मैं आपको स्क्रीन में दिखाऊंगा लेकिन उससे पहले मेरी personal request है कि अगर आप भी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हीट जरूर करें क्योंकि इस चैनल में मैं e-commerce platform पर high selling products को म मैं बताता हूं कि कौन-कौन ऐसे products हैं जिसमें orders बड़े अच्छे होते हैं profit अच्छे खासे होते हैं और इसके इसके अलावे में previous video मैंने बनाया हुआ है जो e-commerce platform पर अगर आप new है तो उसको भी मैंने guide करा है कैसे कर सकते हैं या फिर जो अगर आप already पुराने sellers और आपका इसको बढ़ाने के लिए क्या करना है इसको मैंने step wise step मैंने explain करा है आप उनको वीडियो को देख सकते हैं सो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि जो एक particular vertical की जो बात कर रहा हूं उनमें कौन-कौन सायसे product है और इसमें कितने orders आ सकते हैं चलिए मैं आपको स्क्रीन में दिख उनमें से एक product मैंने posters को भी मैंने बताया था सो इस तरीकी के जो poster हैं जिनके जो dimension आप लगबग कह सकते हैं one feet by dead feet के आसपास dead feet by 2 feet आसपास के यह जो सारे जितने भी posters आप देख पा रहे हैं उसी size के posters 12 inch भई 18 inch इस तरीकी के जो poster हैं यह सारे posters बहुत ही highly demanded हैं और जैसे कि मैंने बताया था कि इन सारे products को अगर आप include करते हैं लगबग इस category में posters या फिर paintings यह दोनों verticals में कहीं भी listing कर सकते हैं यहां पर बहुत ही अच्छा कासा demand है लगबग मैं इनको जो order भी दिखाने वाला हूं कि कितने orders लगबग आ रहे हैं जैसे कि मैंने बताया 15 lakh plus आप इस particular vertical में ही आप deal करके लगबग एक highest selling vertical यानि established sellers का detail में दिखा रहा हूं जिसमें अच्छे खासे order है और इन सारे products में मैं आपको दिखाता हूं कि कौन ऐसे product हैं जो high selling बहुत ज्यादा order है सबसे पहला जो product है ए रहा आपका ए पर्टिकुलर product है इसमें बहुत ज्यादा orders आते हैं हलाकि मैं इनको count दिखाने वाला हूं अभी सबसे top 4 में मैंने बताया था तो सबसे first ए एक product है और इसको जो बहुत ज्यादा sale होने का एक reason ए भी है कि इसको शुब माना जाता है अग अगर आप Google में search करते हैं तो जो symbolize करता है जो stability, courage, power, strength and loyalty इसका जो आप वास्तु के हिसाब से अगर आप देखें जो लोग मानते हैं बहुत सारे लोग इंडिया में मानते हैं और उसके हिसाब से चलने की कोशिश करते हैं तो definitely यह वाला जो image लोग seven horse, running horses जो बहुत लोग purchase करते हैं इनको मैं अभी count भी दिखाने वाला हूं कि लगबग लगबग एक महीने में कितने orders आ जाते हैं और दूसरा image ए रहा एक particular account से जो मैंने दिखाने कोशिश करा है, दूसरा image ए है दो दूसरा poster और तीसरा poster इसको कह सकते है यह वाला basically यही वाले सा जो image है complete यह तो canvas है lifestyle image है यह सारे posters की बात कर रहा हूं और यह एक poster है, so total मैंने चार select कर रहा है, इसको मैं अभी आपको let me show you कि इसमें orders कितने आ जाते हैं, जो जिस orders की मैं बात कर रहा था, so ए रहा आपका, यहां पर देख लीजे, ए रहा आपका account, इसमें देखे, total 8,763, आप यहां पर देख भी सकते हो, यह last 30 days के जो order, last 30 days का जो है, यहां पर जो orders है, इसमें मैं आपको दिखा देता हूं कि इसमें total listings कितने हैं, जिसे कि आपको idea लग पाएगा, इसमें totals सारे जितने भी हैं, सारे आपको 2000 के आसपास, सारे posters ही हैं, सारे posters ही हैं, इसमें जितने भी listed हैं, पोस्टर ही हैं, और जैसे कि मैंने order बताए, इसमें 8,700 के आसपास, जो last 30 days में order हुए है, जैसे कि मैंने बताए, इनका जो total 87,63 था तब मैंने इसका जो report मैंने download करा है, उसको मैं आपको दिखाता हूँ, total orders के अगर हम बात करें, अगर आप देखेंगे, तो यहां देखेंगे, 87,63 यह total orders थे, उसको मैंने download करके रखा हुआ है, आपको दिखाने के लिए, 87,63 था, अभी हलाँ कि मैंने refresh करा तो बढ़ गया, अब यह वाला देखेंगे, यहां पर पहला image जो मैंने दिखाया था, running horse वाला, जो एक महिनी में total यह देख लिए, 2500, 2500 सबसे ज़्यादा high selling products जो कह सकते हैं, सबसे ज़्यादा जो demand वाला, गोडे वाला जो मैंने दिखाया था, एवाला जो 2500, सबसे ज़्यादा demand है, तो definitely आप इससे आपको पता लगे, एक अच्छी चीज़ आपको पता चलिए, कि yes, एवाला जो product है, बहुत demanding है, painting and posters वाले जो category की बात करें, तो यह आपको पता सारे मिला करके, जितने भी जो orders थे, 8700 के आसपास, तो इसमें definitely केवाल, painting and posters ही है, तो definitely इसमें एक अच्छा खासा profit है, अगर आप 8700 के आसपास को, अगर आप per product, अगर आप 20 रुपीस भी margin अगर आप रखतें, तो बहुत अच्छा खासा, इसमें margin आप कह सकते ही, कि बहु करते हैं, तो total आपको कितने आ रहा है, 1,74,000 के आसपास का per month आ रहा है, अगर इसको अगर इसको अगर इसको आप divided by 2, यानि की, अगर आप करते हैं, तो इसका मतलब 10 रुपया, 10 रुपया, so 87,000, अगर 10 रुपय भी margin रखते हैं per product में, फिर भी आपका 87,000 आपका profit हो सकता है, so friends, in analysis को समझने से, देखने से आपको यह समझ में आ गया होगा, कि actually इसमें definitely अच्छा scope है, और यह भी बताना चाहूंगा, कि हमारे पास बहुत सारा ऐसे accounts है, जिनको हम manage करते हैं, जहां से हम यह जो details हम यह show करते हैं, और यह जो इसमें कोई personal information हम नहीं show करते हैं, just कु motivate करने के लिए अच्छा है, यानि कि लोगों को एक motivation मिले कि yes, इसमें अच्छा कासा क्या करा जा सकता है, क्या scope है, यह सारी चीजों को में हम लोग दिखाने की कोशिश करते हैं, इसमें कोई भी personal information नहीं होती है, so my dear friends, अगर आभी ताक आपने channel को subscribe करते वक्त, bell icon को hit नहीं कर एात एत आभी अच्छा है, क्या दोते हैं अगरी अगरे झापने को इस тор आट आफने हैं, क्या टेंडिन अगरे थोरोगने चाहएं शोग सक बा छॉकरे हैं, क्या भीज़